जब भी कुछ हल्का फुल्का खाने का मन हो, यानी कि टेस्टी चटपटा सा कुछ भी खाने का मन हो, तो एक बार ये recipe ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। बहुत ही इजीली ये बन भी जाता है और घर के सामानों से बनता है, तो एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। टी टाइम या सुबह शाम कभी भी इसे बनाकर ले सकते हैं, घर वाले सभी को बहुत पसंद आने वाला है, तो ट्राई कीजिएगा। अगर video pasand आ जाए तो एक like ज़रूर से कर दीजिएगा फ्रेंड्स। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे इस चैनल में। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लिए हैं एक बड़े से मिक्सिंग बाउल, इसमें डालेंगे एक कटोरी डाले हैं और आधे कटोरी, और यानी कि टोटल हम इसमें डेढ़ कटोरी आटा डाले हैं, यानी कि गेहूं के आटे डाल रहे हैं। आज गेहूं के आटे से बना रहे हैं, जिसे हम हर दिन रोटियां बनाते हैं, पूड़ियाँ बनाते हैं, वही आटे का हम इस्तेमाल कर रहे हैं। अब इसे और भी क्रंची करारी बनाने के लिए इसमें हम दो बड़े चम्मच यानी नाश्ते वाले चम्मच से सूजी लिए हैं, बारीक वाली सूजी लीजिएगा। अब साथ ही डाल लिए हैं स्वाद के अनुसार नमक, बारीक कटा हुआ हर, हरा धनिया और थोड़ी सी हम इसमें डाल रहे हैं कस्तूरी मेथी और इसमें थोड़ी सी अजवाइन डाल देंगे, क्योंकि तेल में पके हुए चीज़ गैस करता है, तो थोड़ी सी अजवाइन डालने से हमारे पाचक शक्ति को मजबूत बनाकर रखता है। अब इसमें डाल लिए हैं दो बड़े चम्मच, यानी कि एक बड़े चम्मच हम इसमें डाले हैं तेल, ताकि मोम परफेक्ट हो और हमारा नाश्ता करारे क्रंची बने। तो इसके लिए मोम हमें बहुत ज़रूरी है। तो देखिए सारे चीज़ को हमने डाल लिए हैं और इसे बढ़िया से हमें मिक्स करना है मसालते हुए, ताकि बढ़िया से मोम हमारा परफेक्ट हो गया है। देख सकते हैं बहुत ही अच्छा से हमारा मोम आया है। अब इसमें क्या करेंगे, थोड़ी सी हम आटे को अभी निकाल लेते हैं, इसे बाद में इस्तेमाल करेंगे आगे जाके। अब हम इसमें इसे हम आटा गूँथ लेंगे, थोड़े थोड़े पानी डालकर इसे हम आटा गूँथेंगे। तो आटा हमें बिल्कुल भी सॉफ्ट नहीं गूँथना है, रोटी के आटे से थोड़ा सा हमें टाइट रखना है ताकि हमारा recipe करारी बने। तो हल्का सा टाइट रखिएगा तो बहुत ही अच्छा सा क्रंची हमारा ये स्नैक्स बनकर तैयार हो जाएगा। तो देखिए हम ये आटा गूँथ लिए हैं, बढ़िया से सेट होगी। अब इसे सेट होने के लिए ढककर हम रख देंगे ताकि सूजी जो है हमारा बढ़िया से फूलकर और भी थोड़ा सा हार्ड हो जाए। अब तली तब तक हम चलते हैं बढ़िया से चटपटा सा फिलिंग तैयार करने के लिए। तो इसके लिए हम पीनट लिए हैं और ऐसे एक पैन में गरम करके डालकर इसे हल्का सा पहले रोस्ट कर लेंगे और इसमें डाल लेंगे जीरा आधी चम्मच, आधी चम्मच साबुत धनिया और 10 से 12 काली मिर्च डाल लिए हैं। सारे चीज़ को बढ़िया से हम रोस्ट कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं इसी तरह से घुमाते हुए हमें रोस्ट करना है। साथ ही डाल लिए हैं पाँच से छः कढ़ी पत्ता। इसे डालने से ये क्रंची हो जाता है और बढ़िया से पिस जाएगा साथ में। तो फ्लेम को हम बंद कर देंगे और इसे रखेंगे थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए। तब तक हम ले लिए हैं डो, और डो में हम एक चीज़ भूल गए थे जो कि सफ़ेद तिल है, इसी से बहुत ही बढ़िया टेस्टी और सोनी सी बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो ये ज़रूर से है तो डाल लीजिएगा, नहीं है तो कोई बात नहीं, टोटली ऑप्शनल है। तो देखिए इसे बाद में हम डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लिए हैं और साथ में इसमें भी हम थोड़ी सी तिल डाल लेंगे। तो चलिए इसे सारे सारे को हम साइड में रखते हैं, ले लेंगे छोटे वाला मिक्सिंग जार। और ये देखिए बढ़िया से ठंडा हो गया है, तो इसे मिक्सिंग का जार में हम ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसे बढ़िया सा दरदरा हम पीस लेंगे। तो चलिए पीस कर मिलते हैं। देखिए इसे हम पीस लिए हैं, बिल्कुल फाइन पाउडर नहीं करना है, हल्का सा दरदरा रखना है ताकि टेस्ट अच्छा आए। आप उसे रखेंगे साइड में। ले लिए हैं उबले हुए आलू, थोड़ी देर पहले उबाले हैं, ना ही गर्म है ना ही ठंडा ज़्यादा है। तो इसे हम छिलका हटा लेते हैं। तो देखिए हम हटा लिए हैं, एक बड़े साइज़ का आलू था तो उसको हम दो भाग में करके उबाल लिए हैं। तो बस अब सारे आलू को हम बढ़िया से फोंक से या पोटैटो मैशर से जैसे भी होगा इसे हम मैश कर लेंगे। तो देखिए हम फोंक से सारे आलू को हमने मैश कर लिए हैं। अब इसमें कुछ सब्जियां डालेंगे। तो सब्जियां नॉर्मल सा हम डाल रहे हैं, बस ये बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे, दो हरी मिर्च को रफली एकदम बारीक काट कर डाले हैं, साथ ही सफ़ेद नमक, साथ ही काला नमक टेस्ट के अनुसार। और इसमें डाल लिए हैं चाट मसाला। तो चाट मसाला देखते हुए मसा हमें नमक डालना है। अब इसे डाल लिए हैं जो हम पीनट का हम मसाले तैयार करके रखे हुए थे वो भी डाल लिए हैं। अब थोड़ी सी डाल लेंगे हम रेड चिल्ली, चिल्ली फ्लेक्स। तो आप चाहे तो चिल्ली फ्लेक्स के जगह पर लाल मिर्च का पाउडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन चिल्ली फ्लेक्स डालने से ना बहुत ही अच्छा लुक आता है। तो चलिए अब इसे हाथों से हम बहुत ही अच्छा से इसे बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। तो ये बहुत ही अच्छा, बहुत ही टेस्टी चटपटा सा ये हमारा फिलिंग तैयार है आलू का मसाला। तो इस तरह से बनाइएगा तो मेरा गारंटी है बहुत ही टेस्टी, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, बच्चे बड़े घर में सभी को पसंद आएगा। और ख़ास करके चाय के टाइम में बनाइएगा, बहुत ही परफेक्ट हो जाएगा आपका चाय के टाइम यादगार बन जाएगा। तो ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स। चलिए इसे हम बढ़िया से रोल कर लिए हैं और इसे हम ग्रेनाइट पर ही बेल लेंगे। तो आटा डाल लिए, थोड़ा आटा ज़्यादा हो गया है तो इसे हम हटा लेते हैं। अब देखिए इसी तरह से अगर आपके पास चॉपिंग बड़े बोर्ड है तो उस पर भी बेल सकते हैं, लेकिन हम इसी पे बेलेंगे, चाहे जितना बड़ा हो सके इस पर आराम से बेल जाएगा। तो देखिए चलिए इसे बेल लेते हैं। थोड़े ओ ओ शेप में बेलिएगा ताकि हमारा ये recipe बढ़िया बने। तो आप देख सकते हैं हमारा बहुत ही बढ़िया से बेल गया और इसका देखिए थिकनेस इसी तरह से जैसे रोटी पराठे हमने बनाते हैं ना, उसी तरह से हमें बेल लेना है। अब इसमें सारे फीलिंग जो हमने मसाले तैयार करके रखे थे ना, वो इसमें ऐड कर ले। देखिए कितना बढ़िया लग रहा है लुक देखने में, उतना ही टेस्टी है फ्रेंड्स। तो चलिए सारे पर हम बढ़िया से फैला लिए हैं।
इसी तरह से हमें फैलाना है। अगर ऊपर से चाहें तो कोई भी सॉस चटनी का इस्तेमाल कर सकते हैं, पनीर या चीज़ का, लेकिन हम कुछ भी नहीं इस्तेमाल कर रहे हैं। बिल्कुल घर का बेसिक चीज़ों से हम बनाकर तैयार करेंगे कि जो कि हर कोई के पास अवेलेबल हो और बड़ी आसानी से बना सके। अब देखिए इस तरह से जैसे लंबाई का साइज़ है ना, उसी तो उसी साइड से हमें इस तरह से फोल्ड करना है और बिल्कुल टाइटली फोल्ड करना है, बिल्कुल भी गैप नहीं रहना चाहिए। इसे टाइट से फोल्ड कीजिएगा तो बस बहुत ही इजीली ये फोल्ड होता है, देख सकते हैं आप। और इसी तरह से हम रोल घुमाते जाएंगे और ये टाइटली हमारा इस तरह से दबाते जाएंगे ताकि टाइट हमारा रोल बनकर तैयार हो जाए। और देखिए बहुत ही परफेक्ट हमारा ये रोल बन गया। तो बस इसी तरह से हमें टाइटली बना लेना है। हल्का सा इस तरह से घुमा लीजिए ताकि गैप बीच में होगा वो बढ़िया से सेट हो जाए। अब क्या करेंगे, इस तरह के दांत वाले चाकू हमें लेना है, धार वाले, ताकि बढ़िया से कटे रेतते हुए हमें काटना है इस तरह से। तो फ्रेंड्स आज का recipe अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा। हमारे चैनल को subscribe करके बेल आइकन पर प्रेस भी कर दीजिएगा ताकि हमारा हर एक video का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए बातों बात में इसी तरह से हम काट लेते हैं। आप देख सकते हैं जैसे आरी चलाते हैं ना, उसी तरह से हम आगे पीछे करते हुए हमें काटना है, नहीं तो इसका शेप बिगड़ सकता है। अगर एक बार में दबा कर काट लीजिएगा ना तो ये जो शेप दिखाई दे रहा है वो बिगड़ जाएगा, नहीं पता चलेगा। तो बस इसी तरह से धार वाले चाकू लीजिए और रेतते हुए आरी की तरह हमें काटना है। तो देखिए कितना परफेक्ट, कितना मस्त हमारा ये काट कर तैयार हो गया है। देखिए सारे को हमने काट कर तैयार कर लिए हैं। तो चलिए अब क्या करेंगे, अब इसे रखेंगे साइड में। देखने में देखिए लुक कितना अच्छा लग रहा है। तो चलिए अब ले लेंगे जो हम आटा निकाल कर रखे थे ना, वो ले लिए हैं। डाल लेंगे थोड़ी सी चिली फ्लेक्स और पानी डालकर इसे हम पतली सी स्लरी तैयार कर लेंगे। तो देखिए इसे हम पानी डालकर पतली सी स्लरी तैयार कर लिए हैं। उधर हमारा तेल गरम हो रहा है, देखिए बहुत ही बढ़िया से गरम हो गया है। तो अब क्या करेंगे, जो स्लरी लिए हैं उसमें एक एक पीस करके इस तरह से लेंगे और इसे डिप करते हुए इसमें डालते जाएंगे। और तेल हमारा बढ़िया गर्म होना चाहिए और पहले साइड साइड से रखिए ताकि साइड में लेट से पकता है, बीच में पहले डाल दीजिएगा तो साइड में डालते डालते बीच में पक जाएगा और फिर जलने लगेगा। तो देखिए सारे को हमने डाल लिए हैं, फ्लेम को मीडियम टू हाई कर लिए हैं। अब ऐसे उलटते पुलटते हुए हमें क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेना, यानी कि गोल्डन ब्राउन होने तक। आप देख सकते हैं बहुत ही जल्दी ये फ्राई होता है। देखिए कितना प्यारा सा, कितना मस्त कलर आया है। तो बस इसी तरह से हमें उलटते पुलटते हुए हम इसे बढ़िया से फ्राई कर लेंगे। तो चलिए अब इसे हम निकाल लेंगे। तो देखिए एक इस तरह से छन्नी पर हम निकाल लेंगे ताकि एक्स्ट्रा तेल है जो इसमें आ जाए। तो चलिए इसे बचे हुए बैचेज भी इसी तरह से फ्राई कर लेते हैं, फिर मिलते हैं।
तो चलिए सारा हमारा इसी तरह से हम फ्राई कर लिए हैं। देखिए कितना मस्त हमारा ये recipe बनकर तैयार हो गया है। ऐसे तो इस, ये कोई भी सॉस या चटनी का मोहताज नहीं है, ये अपने आप में बहुत ही ज़्यादा फ्लेवरफुल है, बहुत ही टेस्टी लगता है। फिर भी हम टमाटो केचप के साथ सर्व किए हैं। आप देखिए तोड़ने के मतलब ये अच्छे से देख रहे हैं कितना मस्त हमारा ये बनकर तैयार हुआ है। तो फ्रेंड्स आज का recipe कैसा लगा, अगर अच्छा लगा तो अपने फ्रेंड्स फैमिली में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। और हमारा यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को subscribe कीजिए, इंस्टाग्राम फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो ज़रूर से कीजिएगा। फ्रेंड्स ऐसे ही नए नए recipe देखने के लिए हमारा चैनल को subscribe करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए फिर मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट recipe में, तब तक के लिए thank you.